तो ये थी आज की अहम सुर्खियाँ और सुर्खियों के बाद अब सीधे नजर डाल लेते हैं अखबारों पर। अखबारों में सबसे पहले बात जनसत्ता की करेंगे, जहाँ पर अखिलेश की विकास रथ यात्रा पर एकजुट दिखी है सपा। और आपको बता दें, बेबस हुआ रथ को कार पर हुए वो सवार, यानी कि बस जो है वो बीच में खराब हो गई थी, जिसके बाद अखिलेश यादव जो है बस से उतर करके अपने कार में सवार हो गए थे और उसके बाद ये रथ यात्रा जो है वो शुरू हुई थी। लेकिन बड़ी बात यही है कि रथ यात्रा में सभी एक मंच पर नजर आए थे। चार स्तरीय होगा जीएसटी ढांचा, महँगाई घटेगी। और जीएसटी को लेकर के इसके पहले भी कई बार बातें हो चुकी हैं और उसको लेकर एक अप्रैल को केंद्र सरकार जो है लागू करना चाहती है। इसको लेकर के अब जो बातें सामने आ रही हैं कि चार स्तरीय होगा जीएसटी का ढांचा और महँगाई यहाँ पर घटेगी, इससे स्टेट को फायदा होगा, इस तरह की बातें निकल के आ रही हैं। लेकिन वक्त के साथ पता चलेगा कि आखिरकार जीएसटी से कितना ज्यादा स्टेट को फायदा होता है। लद्दाख में चीनी और भारतीय सैनिकों के बीच तनातनी, ये भी एक बड़ी खबर के तौर पर जनसत्ता में लिया गया है। तो लद्दाख में चीनी 70 और 55 उसके सैनिक जो हैं वो सामने थे और भारतीय सैनिक थे 70 तकरीबन और आमने सामने रहे हैं। तो इसको लेकर के चीन और भारतीय सैनिकों के बीच लद्दाख की बर्फीली पहाड़ियों पर गतिरोध कायम है। इसके साथ ही पीपल्स लिबरेशन आर्मी योजना के तहत सिंचाई नहर का निर्माण किया जा रहा है और उन्होंने कार्य को रोक दिया है। तो कई सारे ऐसे जो बातें हैं वो निकल करके आती हैं। चीन एक बार फिर से यहाँ पर दगाबाज हो गया है। इसके साथ अमर उजाला की अगर मैं बात करूं तो बड़ी खबर के तौर पर अखिलेश को ही लिया गया है। साजिशों से डगमगाए जरूर अखिलेश ने ये बात कही, लेकिन सरकार हम बनाएँगे, इसकी उम्मीद उन्होंने कल मंच पर आकर के जताई थी अपने कार्यकर्ताओं के बीच में भी। जीएसटी को लेकर के एक बड़ी खबर के तौर पर अमर उजाला ने अपने फ्रंट पेज पर जगह दी है। तो ये अखबार में लिया गया जो अहम खबर है वो हमने आपको अभी बताया है, लेकिन अब कुछ और अहम खबरों पर नजर डाल लेते हैं। और खास तौर पर जम्मू कश्मीर की अगर हम बात करें तो जम्मू कश्मीर में सुरक्षा बलों को एक बड़ी कामयाबी मिली है और सोपोर से आतंकी संगठन लश्कर तैयबा के जुड़े एक आतंकवादी को पकड़ा गया है। आपको बता दें, जम्मू कश्मीर पुलिस और 22 राष्ट्रीय राइफल के ज्वाइंट ऑपरेशन के दौरान आतंकी उमर को धर दबोचा गया। अभी भी सर्च ऑपरेशन जारी है। मिल रही जानकारी के मुताबिक सुरक्षा बलों को सोपोर से तुज्जर इलाके में आतंकियों के छुपे होने की सूचना मिल रही थी, जिसके बाद सुरक्षा बलों ने इलाके को चारों तरफ से घेर लिया। घंटों ऑपरेशन के बाद आतंकी उमर को जिंदा पकड़ने में सुरक्षा बलों को कामयाबी मिली है। इससे पहले मंगलवार को बांदीपुरा में भी सिक्योरिटी फोर्सेस और संदिग्ध आतंकवादियों के बीच मुठभेड़ की खबर आई थी। यहाँ के एक गाँव में दो से तीन आतंकियों के छिपे होने की खबर थी, लेकिन घंटों फायरिंग के बाद वहाँ से आतंकी फरार होने में कामयाब रहे थे। जम्मू कश्मीर में इंटरनेशनल बॉर्डर पर पाकिस्तान की ओर से फायरिंग में मंगलवार को आठ नागरिकों की मौत हो गई थी, जबकि 18 लोग घायल हुए हैं। सीमा पर पाकिस्तान की ओर से हो रही फायरिंग का बीएसएफ ने मुंहतोड़ जवाब दिया है।
बीएसएफ के अनुसार भारत की जवाबी कार्रवाई में पाकिस्तान के 14 सीमा पोस्ट तबाह कर दिए गए हैं, दो पाकिस्तानी रेंजर्स भी मारे गए हैं। और इसी पर ज्यादा बातचीत के लिए हमारे साथ हमारे स्टूडियो में मौजूद हैं वरिष्ठ पत्रकार हैं टीके राजलक्ष्मी जी। टीके राजलक्ष्मी जी, सबसे पहले गुड मॉर्निंग और APN News पर आपका स्वागत है।
Thank you.
आ, इनसे हम समझ लेते हैं, जान लेते हैं कि जिस तरह से पाकिस्तान लगातार सीज फायर का उल्लंघन कर रहा है, इसको लेकर के अब क्या स्ट्रैटेजी भारत की तरफ से अपनानी होगी, क्योंकि हम लगातार दे रहे हैं, हमने सर्जिकल स्ट्राइक भी कर दिया, उसके बावजूद यहाँ पर पाकिस्तान सुधर नहीं रहा है, तो अब क्या स्ट्रैटेजी होनी चाहिए भारत की तरफ से?
देखिए, ऐसा मेरे हिसाब से तो आ, कुछ कुछ हाई लेवल पे आ, जो है मतलब बातचीत शुरू करने की शुरू करने की प्रक्रिया शुरू कर देनी चाहिए।
जी।
इसमें आप आ, एक एक सीज फायर अगर वायलेशन होता है, उसके जो रिस्पॉन्स पे कुछ रिस्पॉन्स होता है, फिर वहाँ से फिर दोबारा रिस्पॉन्स होता है, ये तो एक ये तो एक अनएंडिंग प्रोसेस है जिसको हम कहते हैं।
जी।
तो इसीलिए एक चा, चाहे फॉरेन सेक्रेटरी के जो है लेवल पे बातें होनी चाहिए, पर पर किस मतलब किसी एक लेवल पे तो बातचीत शुरू होनी चाहिए मेरे हिसाब से। ये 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 मतलब चल नहीं सकता अनएंडिंग, क्योंकि वहाँ पे जो लोग रहते हैं, जो बॉर्डर इलाके में जो लोग रहते हैं, उनके साथ भी जो हो रहा है वो भी हम आए दिन पढ़ते रहते हैं कि उनको हाँ।
जी। नहीं मैम, हमने देखा है स्थिति बहुत खराब हो गई है, स्कूलों को बंद करना पड़ा है, स्कूलों में आग लगाए जा रहे हैं, तो समस्याएं बहुत गंभीर है।
बिल्कुल। जी बिल्कुल बिल्कुल। हम्म जी।
लेकिन इन समस्याओं का निदान कैसे होगा, कैसे समझें कि अब ये कदम अगर हम उठाते हैं, क्योंकि बीच में बातचीत चल रही कि पानी रोक दिया जाना चाहिए और जो हम मोस्ट फेवरेट नेशन का दर्जा देते हैं हम वो दर्जा यहाँ पर नहीं दे, तो क्या इसके बावजूद भी पाकिस्तान सुधरेगा?
हम्म। हम्म हम्म हम्म। हम्म। हम्म।
क्योंकि हमने ये कदम उठाया नहीं, डराने की कोशिश की लेकिन वो डरे नहीं है, तो क्या अब करना चाहिए, मेन क्या चीज होनी चाहिए?
हम्म। हाँ जी, देखिए ऐसा है कि सीज फायर के जो वायलेशन है होते रहते हैं, ये आम ये ये ऐसी बात नहीं है कि बहुत ही कुछ अनयूजुअल भी है, पर खास मतलब खासकर इस इस दौर पे जब सर्जिकल स्ट्राइक होने के बाद आ, आ, देखने को आया कि कुछ ज़्यादा ही हो रहे हैं, तो आ, ये अगर एक रिस्पांस अगर देखा जाए कि पाकिस्तानियों की तरफ से हो रहा है कि हम भी हम भी कुछ आ, मतलब दिखाने के काबिल हैं, जो भी है उनके उनको उनको उनका जो भी मतलब पर्सपेक्टिव हो सकता है, पर यहाँ भारत की तरफ से मतलब इसको एक सीरियसली एक एक इशू मतलब बनाना चाहिए।
जी। जी। जी।
अब अब इंटरनेशनल फोरम पर भी इशू जो बनाया भारत ने, पर पर उसके बावजूद भी हो रहा है।
उसके बावजूद भी नहीं, अलग थलग जरूर यहाँ पर राजलक्ष्मी जी पाकिस्तान पड़ रहा है, लेकिन उसके बावजूद उसे फर्क नहीं पड़ रहा है।
जी तो जी हम्म जी हम्म बिल्कुल बिल्कुल
आ, देखना होगा कि अब भारत की तरफ से क्या स्ट्रैटेजी अपनाई जाती है, क्योंकि जिस तरह से बॉर्डर एरिया पे लोग घर छोड़ छोड़ के जा रहे हैं, समस्याएं गंभीर हो गई हैं।
हम्म हम्म जरूर।
आप जुड़े रहिए हमारे साथ और भी तमाम खबरों पर हम आपसे बातचीत करेंगे, समझने की भी हम यहाँ पर कोशिश करेंगे। अब बात हम चीन की कर लेते हैं, क्योंकि चीन भी लगातार दादागिरी दिखाता है भारत को। लेह में चीनी सैनिक भारतीय क्षेत्र में घुस आए हैं और वहां के ग्रामीणों को धमकाने लगे। चीन और भारतीय सैनिकों के बीच लद्दाख की बर्फीली ऊंचाइयों पर कल से ही गतिरोध कायम है। पीपुल्स लिबरेशन आर्मी के जवान उस क्षेत्र में घुस गए जहां मनरेगा योजना के तहत सिंचाई नहर का निर्माण किया जा रहा है। उन्होंने कार्य को रोक दिया। ये घटना बुधवार अपराह्न देव देमचोक सेक्टर में हुई है, जो लेह से करीब 250 किलोमीटर पूर्व में है। वहाँ महात्मा गांधी राष्ट्रीय ग्रामीण रोजगार गारंटी कानून के तहत एक गाँव को एक झरने से जोड़ने के लिए काम चल रहा था। सूत्रों के मुताबिक करीब 55 चीनी सैनिक वहाँ पहुँचे और आक्रामक तरीके से काम को रोक दिया। इसके बाद सेना और वहाँ पर भारत की सेना भी पहुँची, तिब्बत सीमा पुलिस के जवान वहाँ पर पहुँचे। उन्होंने चीनी सैनिकों की जाति को रोका और दोनों पक्षों ने अपने बैनर निकाल लिए और वे वहाँ डटे हुए थे। सेना और आईटीबीपी के जवान चीनी सैनिकों को एक इंच भी आगे नहीं बढ़ने दे रहे हैं, जबकि पीएलए का दावा है कि ये क्षेत्र चीन का है। आपको बता दें, बढ़े तनाव को देखते हुए भारत भी सतर्क हो गया है। इंडियन एयरफोर्स के अरुणाचल प्रदेश में चीन सीमा से 29 किलोमीटर नजदीक दुनिया का सबसे बड़ा मिलिट्री एयरक्राफ्ट सी सत्रह ग्लोब मास्टर उतार दिया गया। ग्लोब मास्टर बासठ सौ फीट की ऊंचाई पर सिर्फ बयालीस सौ फीट लंबे इलाके में उतरा है और चीन बॉर्डर के नजदीक इस एयरक्राफ्ट की लैंडिंग पड़ोसी को इशारा है कि भारत हालात पर पैनी नजर बनाए हुए है। ग्लोब मास्टर को जिस मेचुका इलाके में लैंड कराया गया है, इस इलाके में उन्नीस सौ बासठ की जंग के दौरान भारत को काफी नुकसान हुआ था। और एक बार फिर से हम टीके राजलक्ष्मी जी का रुख कर लेते हैं, उनसे समझ लेते हैं। टीके राजलक्ष्मी जी, यहाँ पर जिस तरह से ग्लोब मास्टर को उतारा गया है, ये कहा जा रहा है कि हम उतार रहे हैं, इसका मतलब आप ये समझिए कि हमने पैनी नजर बनाई हुई है, लेकिन उसके बावजूद चीन भी नहीं समझ रहा है। यानी कहें तो भारत दोनों अपने पड़ोसी देशों से बहुत देशों से बहुत ज्यादा त्रस्त है और उन्हें बार बार ये बताने की कोशिश करनी पड़ती है कि हम अब उस जगह पे आ गए हैं जहां आप हमें चुनौती नहीं दे सकते।
देखिए, चीन के साथ चीन ऐसा जहाँ तक मुझे लगता है और जहाँ तक हमने भी तो मतलब जब चीन के का जो का जो पूरा रुख रहा है, ऐसा ऐसा नहीं है कि वो कि वो मतलब ज़बरदस्ती इंकर्शन करने की की मंशा से या ज़बरदस्ती मतलब ट्रबल क्रिएट करने की मंशा से कुछ करते हैं।
जी।
तो ऐसा है कि अगर अगर वहाँ पे कोई डिस्प्यूट हुआ है, अगर कोई टेरिटोरियल डिस्प्यूट जिसको हम कहते हैं, अगर अगर है और अगर ऐसे घुसपैठ अगर हुआ है तो इसको जांच करने की ज़रूरत है और इसको आपस में बैठ के बात करने की ज़रूरत है।
जी। नहीं तो ये जांच करेगा कौन और ये किस मंच पे जाकर के सुलझ सकता है?
हाँ, ये ये एक हाई लेवल मंच पे बात करनी चाहिए, मतलब चाहे डिप्लोमेटिकली इसको जिसको हम कहते हैं बात होनी चाहिए। ये नहीं कि वहाँ के आप लोकल लोकल जो हो रहा है उसी पर आप छोड़ दें। हाँ, जबकि मतलब फॉरेन सेक्रेटरी लेवल पे होनी चाहिए बात, मतलब मतलब जहाँ पे मतलब जो भी है कि इस पे इस पे क्लैरिटी जो होनी चाहिए कि क्या घुसपैठ जो, जो वाकई में हुई है या जो खबरें आ रही है क्या इसमें कुछ ज़्यादा कुछ बड़ा मतलब बड़ा चढ़ा के बिल्कुल, क्योंकि ये एक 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 पूरा एक एटमॉस्फेयर है आजकल कि कि जो भारत अपने जो पड़ोसी देशों से कुछ बना नहीं पा रहा है, मतलब सबके साथ झगड़ा कर रहा है।
जी। दिखाया जा रहा है। जी। बना नहीं पा रहा। तो क्या इसमें भारत की तरफ से कोई दिक्कत है कि वो अपने पड़ोसी देश देशों से बना नहीं पा रहा है, या फिर ऐसे ही हमारे हमारे जो पड़ोसी देश हैं वो ये सोच रहे हैं कि भारत इतना आगे कैसे निकल रहा है, अंतर्राष्ट्रीय मंच पे भी इतनी ज्यादा उसे तवज्जो, जैसे ही प्रधानमंत्री पहुंचते हैं अमेरिका हो या दूसरे देशों में, तो वहां पर जिस तरह से राष्ट्रपति हो या प्रधानमंत्री हो वो कहते हैं कि भारत के प्रधानमंत्री ने इस बार कुछ अच्छा किया है, तो एक वैल्यू जो भारत की बढ़ी है, क्या ये एक आंखों में गड़ती हुई दिख रही है चीन और पाकिस्तान को?
तो हाँ। हम्म। हम्म हम्म। हम्म। हम्म हम्म। हम्म, हम्म। हाँ, चीन चीन के हिसाब के, की, की तरफ से तो मुझे नहीं लगता है ऐसा कुछ है, क्योंकि चीन अपने आप में बहुत ही कॉन्फिडेंट देश है।
जी।
उसे उन्हें उन्हें ये सब करने की तो ज़रूरत है नहीं, मतलब उन्हें उनमें कोई लैक ऑफ कॉन्फिडेंस की बात नहीं है। और ये मतलब उनकी उनकी हमेशा जहाँ तक जहाँ तक हमने भी देखा है और जहाँ तक पढ़ा है, उनकी हमेशा यही अप्रोच रहा है कि हम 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 भारत के साथ अच्छे अच्छे संबंध बनाए रखें।
हम्म। अच्छे संबंध बनाए,
और ये हर लेवल पे है, चाहे चाहे ट्रेड के लेवल पे हो ना, चाहे चीन से जो आ, आ, जो यहाँ पे आता है सामान आता है।
जी।
अब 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 इसके खिलाफ भी आपने देखा दिवाली के टाइम पे कि चीनी सामान इस्तेमाल मत करो, ये सब चल रहा था।
नहीं, लेकिन कई जगह पे कई जगह पे चीन ने भी तो धोखा दिया है।
हम्म।
अगर हम ये कहें तो पाकिस्तान का साथ देते हैं।
हम्म।
अगर हम अजहर की बात करें तो उन्हें ये कहा जाता है कि वो आतंकवादी नहीं है।
हम्म।
तो कई सारी ऐसी स्थिति है। या एनएसजी की भी अगर हम बात करें तो उसमें सदस्यता को लेकर के भी तो चीन ने विरोध किया है भारत का।
हम्म हम्म। नहीं, उनका उनका यही है कि ड्यू प्रोसेस होना चाहिए। जहाँ तक जहाँ तक अगेन जैसे मैंने कहा, कुछ कुछ चीज़ें बहुत बड़ा चढ़ा के मतलब कह दी जाती है, फिर जो है बाकी लोगों को पता नहीं चलता कि पृष्ठ की पृष्ठभूमि क्या होती है।
जी। जी।
तो इसमें उन्होंने ये रुख जो हमेशा रखा है कि ड्यू प्रोसेस होना चाहिए, जो भी है जो भी है उसे ड्यू जी आप हाँ बिल्कुल बिल्कुल जांच होनी चाहिए।
बस फिलहाल की जो स्थिति है उस पर एक चर्चा होनी चाहिए, जांच इसको लेकर के एक होनी चाहिए। राजलक्ष्मी जी हमारे साथ जुड़े रहिए, आगे भी आपसे हम बातचीत इसी और खबरों पर करेंगे। ओआरओपी की अगर हम बात करें तो मामले पर पूर्व फौजी रामकिशन ग्रेवाल के सुसाइड मामले पर सियासत जारी है। दिन में भिवानी में रामकिशन ग्रेवाल का अंतिम संस्कार हुआ है। कांग्रेस उपाध्यक्ष राहुल गांधी, दिल्ली के सीएम अरविंद केजरीवाल समेत तमाम दलों के नेता वहां पर पहुंचे और शाम में कांग्रेस कार्यकर्ताओं ने दिल्ली में जंतर मंतर से कैंडल मार्च निकाला। इसमें भी राहुल गांधी शामिल हुए थे और राहुल गांधी को पुलिस ने फिर से हिरासत में ले लिया है। पुलिस राहुल गांधी को तुगलक रोड थाने लेकर के गई है। हालांकि दो घंटे तक हिरासत में रखने के बाद पुलिस ने उन्हें रिहा कर दिया। पूर्व रामकिशन ग्रेवाल के अंतिम संस्कार में राहुल गांधी के साथ अरविंद केजरीवाल भी शामिल हुए हैं और मृतक पूर्व सैनिक को शहीद बताते हुए उन्होंने एक करोड़ के मुआवजे का ऐलान भी कर दिया। केजरीवाल पहले भी मुआवजे की सियासत करते रहे हैं। दलित छात्र रोहित वेमुला की आत्महत्या के मौके पर भी केजरीवाल ने उनके भाई को चौथे दर्जे की नौकरी का प्रस्ताव दे डाला था, जिसे उसने ठुकरा दिया। वहीं आप कार्यकर्ता गजेंद्र की आत्महत्या पर 10 लाख के मुआवजे के ऐलान उन्होंने किया था, जिसे उसकी बेटी ने ठुकरा दिया है। दरअसल कांग्रेस और आप पार्टी पूर्व सैनिक की आत्महत्या पर यह सियासी हंगामा खड़ा करना चाहती थी।
बीजेपी सर्जिकल स्ट्राइक को लेकर के जिस तरह अपने सिर सहरा बाँध रही है, उसे देख विपक्ष को मुद्दे और मौकों की तलाश थी। लेकिन सरकार ने वन रैंक वन पेंशन से जुड़ी सारी दिक्कतों को जल्द दूर करने का वादा विपक्ष की सियासत की हवा निकाल दी है। राजलक्ष्मी जी के पास ओआरओपी को लेकर के अगर मैं आपसे जानना चाहूँ तो आ, इसको लेकर के सियासत कभी भी जो सैनिक हैं, जवान है, जब वो प्रदर्शन कर रहे थे वो नहीं करना चाहते थे, लेकिन आज के वक्त अगर देखा जाए तो सियासत किसी को छोड़ती नहीं है। इस मुद्दे को भी उन्होंने खींच लिया है ताकि चुनाव में इसका भी वो फायदा उठा सके। क्या लग रहा है ऐसे मुद्दे पर क्या सियासत होनी चाहिए, और अगर यहाँ पर कांग्रेस और आम आदमी पार्टी सीएम केजरीवाल की तरफ से सियासत हो रही है तो क्या एक सबक उन्हें मिलना चाहिए कि ऐसे मुद्दे पर तो आप सियासत मत ही करिए तो अच्छा है?
देखिए, सियासत आ, किसको कैसे करना चाहिए, हाँ, और किस और किस रूप में करना चाहिए, इसमें बहुत इसमें ये, ये तो बहस की बात है।
जी।
पर ये ये सवाल उठता है कि जहाँ तक केंद्र सरकार की जिम्मेदारी थी उसको तो उन्होंने एक एक हद तक ही निभाया। अगर उन्होंने इसको प्रॉपरली इम्प्लीमेंट अगर अगर किया होता कि पेंशनर्स को भी उनका पेंशन अगर मिल रहा है कि नहीं, उस जो भी उन्होंने फैसला लिया था उसके हिसाब से कुछ तो मॉनिटरिंग होनी चाहिए। अभी आप अभी आप कह रहे हैं कि अभी हम अभी इतने इतने सारे लोगों को नहीं मिल रहा है, अभी हम इसको और पर ऐसा कि देखिए ऐसा है कि जो जो परिवार किसी मुश्किल के दौर में गुजर रहा है ना, और और इस महँगाई के दौर में, और अगर वो पैसा नहीं आ रहा है तो इस, इस इसमें तकलीफ तो होएगी ही।
जी। होगी।
तो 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 जिन्होंने आत्महत्या की है तो उसकी तकलीफ को मतलब समझ जो नहीं समझते हुए अगर आप कह रहे हैं कि अब हम देंगे, या कोई उनके सीनियर एक मंत्री ऐसे जो बयान देते हैं कि ये, ये शायद कांग्रेस के सपोर्टर थे और पता नहीं इनके पास सल्फास के जो टैबलेट्स कैसे आ, और हाँ वो भी फौजी हैं।
हम्म। कैसे आए,
तो आज तो आज के दौर में ये पूरे फौज को लेके जो एक पॉलिटिसाइजेशन हो रहा है, और ये नहीं ये सिर्फ विपक्ष कर रहे हैं। अच्छा, ऐसे विपक्ष का काम तो है ही इश्यूज उठाना।
बिल्कुल।
अगर आप उनको कहेंगे कि आप इश्यूज ही नहीं उठाए तो विपक्ष में क्यों बैठे है ना, तो वो तो उठाएँगे इश्यूज।
हम्म।
आप आप जब भी इश्यूज उठाएँगे, अब अगर आप कहेंगे कि आप सियासत कर रहे हैं, अगर कोई अगर किसी के अगर परिवार से मिलने जाता है, हाँ ठीक है, उन, उ, उनका मतलब उसमें अगर वो अगर जो गैर जिम्मेदारा तरीके से जाते हैं तो ये गलत है, पर अगर वो अगर जो मिलने जाते हैं वो सियासत कैसे हो सकती है?
राइट। यानी ये जो गिरफ्तारी हुई है वो गलत है, ये गिरफ्तारी होनी नहीं चाहिए थी।
जी जी बिल्कुल नहीं होनी चाहिए।
और खासतौर से जो रामकिशन ग्रेवाल जी हैं, जो शहीद हुए हैं, उनके बेटे को गिरफ्तार कर लिया गया, ये सबसे बड़ा यहाँ पर मुद्दा बनकर के सामने आ गया है।
जी जो जी हम्म बिल्कुल
जो विपक्ष है उन्हें कम से कम ये मुद्दा मिला है जो अब वो भुनाने की कोशिश करेंगे।
बिल्कुल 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 सही बात है।
लेकिन आगे राजलक्ष्मी जी क्या होना चाहिए?
हम्म हम्म
ओआरओपी को लेकर के लगातार मांगे की जा रही है, जो फैसला लिया गया उससे संतुष्ट नहीं है, तो क्या अब इसके आगे चीजें होनी चाहिए?
हम्म हाँ हाँ जो वायदे किए थे, जो जो केंद्र सरकार में अभी जो पार्टी है उन्होंने जो जो चुनाव के टाइम पे जो वायदा किया था उसको वो उसको वो जो पूरा करें, यही तो कह रहे हैं डिफेंस पर्सनल, जो रिटायर्ड डिफेंस पर्सनल है सर्विंग।
जी जी, लेकिन क्या लगता नहीं कुछ वक्त यहाँ पर देना चाहिए?
हाँ, पर कितना वक्त, दो साल हो गए हैं, मतलब जो जो चुनाव के पहले उन्होंने कहा था और ये लोग दो साल से कुछ न कुछ धरना, कुछ न कुछ किसी चीज पे बैठे जा रहे हैं और ये डिमांड अभी तक जो इम्प्लीमेंट नहीं हो रहा है।
जी बिल्कुल
अगर अगर फैसला भी लिया गया तो उसको इम्प्लीमेंट नहीं कर रहे।
इम्प्लीमेंट नहीं कर पा रहे हैं और इसलिए अब ऐसा वक्त आ गया है कि अब लोग इस आत्महत्या तक की जो कोशिश है उसमें उतर आए हैं और शायद इसी की एक बानगी यहाँ पर ये देखने को मिली है कि मृतक शहीद फौजी रामकिशन है जो आत्महत्या उन्होंने कर लिया, उसके बाद से लगातार सियासत चल रही है।
अब बिल्कुल दौर पे आ गए।
देखना है कि केंद्र सरकार की तरफ से अब क्या स्ट्रैटेजी अपनाई जाती है। आपके पास मैं वापस आऊँगी राजलक्ष्मी जी। वहीं गुड्स एंड सर्विस टैक्स यानी कि जीएसटी की चार दरों पर सहमति बन गई है। इसमें आम आदमी को बड़ी राहत दी गई है। जीएसटी काउंसिल ने चार स्तरीय जीएसटी दर पर का फैसला लिया है और जीएसटी की जो चार दरें हैं वो है पांच, बारह, अठारह, अट्ठाईस फीसदी। जिन वस्तुओं पर इस समय उत्पाद शुल्क और वैट सहित कुल 30 से 31 प्रतिशत कर लग सकता है, उन पर जीएसटी की दर 28 फीसदी होगी। आम लोगों की समस्या उपभोग की वस्तुओं पर जीएसटी की दर पांच फीसदी होगी। जीएसटी में 12 फीसदी और 18 फीसदी की दो मानक दरें होंगी। जीएसटी के तहत उपभोक्ता मूल्य सूचकांक में शामिल खाद्यान्न सहित आम व्यक्तियों द्वारा इस्तेमाल की जाने वाली 50 फीसदी वस्तुओं पर शून्य कर लगेगा। आम आदमी के द्वारा इस्तेमाल किए जा रहे खाद्यान्न पर कोई टैक्स नहीं होगा। जीएसटी काउंसिल की बैठक के बाद केंद्रीय वित्त मंत्री अरुण जेटली ने इस फैसले का ऐलान किया है और वहीं वित्त मंत्री के मुताबिक जीएसटी को लागू करने की तैयारियाँ सही दिशा में चल रही हैं। वित्त मंत्री के मुताबिक जीएसटी परिषद में नई कर प्रणाली से राज्यों को होने वाले नुकसान की भरपाई पर लगभग आम सहमति बन गई है।
There will be two standard rates of 12% and 18%. Some people had demanded uh, that the standard rate be 18%, but considering uh, the inflation impact of just having one standard rate, we have had two standard rates of 12 and 18%.
Rajlakshmi ji, GST को लेकर के आपसे हम समझना चाहेंगे। आज भी आम लोगों की जहन में जीएसटी को लेकर के बहुत सारे जो कंफ्यूजन है वो हैं। यहाँ पर चार दरें दरें जो है फिलहाल लागू कर दी गई हैं, इसको लेकर के सहमति भी बन गई है। क्या फायदा होगा और क्या हम समझें कि जीएसटी आने से देश में जो अर्थव्यवस्था है उसमें भी सुधार होगा, आम लोग भी कई सारी जो समस्या है, महँगाई है, उससे भी थोड़ा निजात पा सकेंगे, क्या ऐसी स्थिति है?
ये एक एक शुरू में एक एक चिंता का विषय था कि इससे महँगाई जो है बढ़ सकती है, तो उसमें मेरे ख्याल से कुछ कुछ राहत की उम्मीद हो सकती है।
हम्म
और ये लग्जरी टैक्स जो उन्होंने बढ़ाया है ये तो ठीक है, मतलब मतलब लग्जरी आइटम्स में तो होना भी चाहिए और इससे एक जो रेवेन्यू जो जो राज्यों को जो है मिलेगा।
जी
और पर ये उन्होंने एक बात भी कही कि जो इनडायरेक्ट टैक्सेस जो हैं उनका क्या रुख हो सकता है, ये अभी जो है देखने वाली बात है, क्योंकि जो क्योंकि जो राज्य है वो वो भी चाहेंगे कि कुछ आइटम्स पे अपने कुछ अपने टैक्स लगाएँ जिसपे मतलब इनकम की बात है, आखिरकार राज्य के पास इनकम का और क्या सोर्स है टैक्सेस के अलावा।
जी। नहीं, तो जैसे जीएसटी का मतलब यह है कि पूरे राज्य मतलब पूरे देश में एक ही टैक्स लगेगा।
तो हाँ, एक ही होगा।
क्या स्टेट वाइज अगर देखा जाए या इंटर स्टेट वाइज देखा जाए तो क्या यहाँ पर एक दो परसेंट का भी डिफरेंस नजर आ सकता है या फिर एक ही बराबर है जो दर यहाँ पर लागू किया गया है?
हाँ। हम्म, हम्म। वही वो मतलब चाहते थे राज्य भी मतलब चाहते थे कि एक एक कि अलग अलग कि उनको भी ये जो आज़ादी मतलब दे देनी चाहिए थी।
जी। हम्म।
और यही कुछ विपक्ष पार्टियों का भी ये था कि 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 जो राज्यों का जो ऑटोनॉमी है वो वो शायद ये पूरे एक जो यूनिफॉर्म जो टैक्स रेट में शायद वो मतलब छीना जा रहा है, है ना, क्योंकि क्योंकि हाँ हाँ जी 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 बिल्कुल।
हम्म। जी। वो छीना जा रहा है। तो यहाँ पर वो चीज नहीं है, जो लागू कर दिया गया है उसे हर स्टेट को मानना होगा। आपने बहुत अच्छी बात जीएसटी को लेकर के जो कंफ्यूजन है बहुत ही एकदम साफ शब्दों में आपने यहाँ पर बताया है, तो आम लोग भी इन चीजों को समझ सकते हैं।
हम्म हम्म बिल्कुल।
ठीक है लक्ष्मी जी, आप हमसे जुड़े और आपने इतनी तमाम जानकारियां दी हैं, चाहे चीन हो या पाकिस्तान हो या फिर जीएसटी जैसा मुद्दा हो, इसके लिए आपका बहुत बहुत शुक्रिया कि आप हमारे स्टूडियो में आए।
हाँ। Thank you, thank you, शुक्रिया शुक्रिया।
फिलहाल WakeUpZindagi में यहाँ पर वक्त एक छोटे से ब्रेक का हो गया है, जल्द वापस आते हैं कुछ और अहम खबरों के साथ।